Four, three, two, one. अध्यक्ष महोदय, मैं समझता हूँ कि कल से जो विचार विमर्श चल रहा है और जिसकी शुरुआत प्रोफेसर साहब ने की थी, वह कुछ महत्वपूर्ण विचार और भिन्न भिन्न तरीके सामने लाने में सहायक रहा है। भले ही बल अलग अलग बातों पर दिया गया हो, फिर भी पर्याप्त हद तक सहमति रही है। हम उससे सहमत हैं और वास्तव में वही हमारी पक्की नीति है कि हम समाज की समाजवादी रचना की ओर बढ़ें। हम यह चीज किसी भावात्मक दृष्टि से नहीं, बल्कि व्यावहारिक दृष्टियों से ऐसा चाहते हैं। इस दिशा के सिवाय हम आज की सामाजिक समस्या को हल नहीं कर सकते। मैं आशा करता हूँ कि हर आदमी ऐसा अनुभव करता है कि समाजवाद की प्राप्ति या वास्तव में किसी तरह के भी ऊँचे स्तर को पाना एक लंबी अवधि की प्रक्रिया है। जनता को इस धोखे में रखना अच्छा नहीं है कि हम इसे तेजी से प्राप्त कर सकते हैं। चीन के अध्यक्ष माओ भी बराबर पर्याप्त वर्षों से समाजवाद प्राप्त करने की बात कहते रहे हैं और यह तब है जबकि वहाँ उन्हें निरंकुश अधिकार मिले हुए हैं और चीन के लोगों में काम करने की जबरदस्त क्षमता है। हम रूस की बात करते हैं, लेकिन यह भूल जाते हैं कि अलावा इसके कि यहाँ साम्यवाद है और दूसरी बातें हैं। वे पिछले बहुत वर्षों से इस दिशा में कोशिश कर रहे हैं। सोवियत नेता यहाँ आए थे तो मैंने उनसे पूछा कि वे अपने साम्यवादी समाज का लक्ष्य कब तक सिद्ध कर लेंगे। इस पर उन्होंने कहा कि 20 वर्ष या इससे भी अधिक लगेंगे। फिर चाहे साम्यवादी समाज का और उनका अपना विचार जो कुछ भी रहा हो, शायद इसका आशय है कि प्रत्येक के लिए हर चीज की बहुतायत। हमें तेजी से चलना है। इसके दो ही कारण हैं। पहला यह कि हम तेज चलना चाहते हैं, दूसरा हालात हमें इसके लिए मजबूर कर रहे हैं।
अगर हम ऐसा नहीं करते तो ऐसी चीजें हो सकती हैं जिन्हें हम नहीं चाहते। लेकिन तेज चलते हुए हमारा लक्ष्य साफ होना चाहिए। यह लक्ष्य निश्चित हो चुका है। हमें यह चीज साफ समझ लेनी चाहिए कि हम जो चीज करते हैं वह आर्थिक दृष्टि से लाभकारी होने के अतिरिक्त सही ढंग की भी है। इस सबसे मुझे उसके व्यापक महत्व का पता चलता है। उपाध्यक्ष महोदय, उदाहरण के तौर पर फिर हम देख सकेंगे कि अगले पाँच वर्षों में देश जो कुछ भी करता है वह क्या आगे आने वाले दस या पंद्रह वर्षों में हमारे लक्ष्य के साथ ठीक बैठता है। समाजवाद की सिर्फ कुछ मोटी सी कल्पना के साथ इसका मिलान करना काफी नहीं है। यह सबसे आवश्यक है कि हम पंद्रह वर्षों की अवधि में क्या प्राप्त करना चाहते हैं, इसका हमें सही और साफ विचार हो। फिर हम इस बड़ी और सामान्य योजना में फिट हो सकने वाली छोटी छोटी योजनाओं पर आ सकते हैं। और फिर सबसे छोटी यानी एक वर्ष की या सालाना योजना भी बड़ी योजना में फिट होनी चाहिए। कठिनाई यह है कि हमारा दिमाग इस बारे में अभी साफ नहीं है कि आज से पंद्रह या बीस वर्ष के बाद हम हिंदुस्तान को कैसा बनाना चाहते हैं और शायद यही वजह है कि हम अपनी छोटी छोटी योजनाओं के बारे में भी गड़बड़ी कर जाते हैं। दो चीजें जरूरी हैं। पहली लंबी अवधि का आयोजन और दूसरी अपेक्षाकृत छोटी अवधि यानी एक वर्ष के समय के लिए सघन आयोजन। पंचवर्षीय योजना एक बड़ा ढांचा होना चाहिए जिसमें उपर्युक्त परिवर्तन हो सके, जो सिर्फ हमारे साधनों की दृष्टि से न हो बल्कि उस लंबी और दूर की तस्वीर को दृष्टि में रखते हुए होना चाहिए जो समय के साथ साथ हम विकसित करते जाएँगे। जब हम अपने सामने पंद्रह वर्ष का लक्ष्य रखेंगे तो छोटी छोटी योजनाओं को स्वीकार करना हमारे लिए सरल हो जाएगा।
उत्पादन की योजना और उत्पादन में सही प्रवृत्ति इस चीज़ से जुड़ी हुई है कि अंतर्राष्ट्रीय मामलों पर हमारी आंतरिक नीतियों का कितना असर पड़ता है। मैं आम बात कर रहा हूँ, मुख्यतः भारत के बारे में नहीं। मैं समझता हूँ कि आज की दुनिया में जो शीत युद्ध चल रहा है, वह सिर्फ़ साम्यवाद और साम्यवाद के विरोध का ही असर नहीं, बल्कि एक तरह से औद्योगिकरण की परिणति और बड़े शक्ति गुटों के आपसी टकराव का असर है। पहले यह टकराव पश्चिमी शक्तियों में आपस में ही होते थे। उदाहरण के लिए उपनिवेशों के लिए जर्मनी और इंग्लैंड में। लेकिन अब ये संघर्ष सारी दुनिया में फैल गए हैं। यह नई प्रौद्योगिकी का नतीजा है, जिसका प्रतीक परमाणु बम है। यह हमें एक खास संकट तक ले आया है, जिसमें इस बारे में बहुत गहराई से सोचने की ज़रूरत है। श्रीमान जी, भारत की नीति शुरू से ही यह रही है कि हम किसी गुट में न फंसें और अपना निर्णय स्वयं करें। हम देखते हैं कि दुनिया के दूसरे लोग भी इसी रास्ते पर आने की कोशिश में हैं तथा पहले जो गुट बने थे वे अब कुछ कमज़ोर पड़े हैं। इधर हाल में रूस ने जो पाकिस्तान को हथियार बेचने का निर्णय किया, उससे हमको दुख हुआ। हम जानते हैं कि उनका यह निर्णय ठीक नहीं था, लेकिन इससे हमको घबराना नहीं चाहिए। हम दुनिया के सामने एक घबराए हुए देश या शिकायती देश या असंतुष्ट देश की तस्वीर नहीं रखना चाहते हैं। यह देश मज़बूत देश है और इन पिछले वर्षों में कई ऐसे प्रबंध हुए हैं जिनमें इसको और मज़बूत बनाने की कोशिश की गई है। हमारी सेनाएँ आज मजबूती से सीमाओं पर डटी हुई हैं। इसलिए दुनिया वाले चाहे कुछ कहें, हमको अपनी ताकत पर भरोसा रखना है और आजकल के जमाने में ताकत खाली सेना की या फौजों की नहीं होती, उद्योगों की भी ताकत रहती है, समाज की ताकत होती है। तो इन सब पर हमको भरोसा रखना है।
एक प्रश्न यह भी उठता है कि क्या हम किसी देश के कहने से दब रहे हैं या दबेंगे? मैं बहुत जोरों से कहना चाहती हूं कि इसका कोई प्रश्न ही नहीं है कि हम पर कोई दबाव डाले। वे कभी नहीं दबते हैं जिनका संकल्प दृढ़ होता है और हमारा संकल्प दृढ़ है।